नमस्कार दोस्तों, Career Adda में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम धर्म और आप देख रहे हो मेरा चैनल Career Adda। जो फर्स्ट टाइम चैनल पे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। आज के वीडियो का जो कमाल का टॉपिक है वो हम बात करेंगे जो लोग NTA-UGC NET की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Unacademy कमाल के बैचेस क्लासेस लेकर के आया है और इसके बेनिफिट्स के बारे में हम आपको बताते हैं। इसमें लाइव क्लासेस होंगी, आपका लाइव जो डाउट क्लियरेंस होगा वो होगा, क्विज होंगे, टेस्ट होंगे, बहुत सारी चीजें इसमें एड ऑन होंगी। तो ऑब्वियसली आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। और Unacademy ने अपना आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी लॉन्च कर दिया, तो उसको भी जिन लोगों को लेना है डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है, है उस पर क्लिक करके आप लोग ले सकते हैं। और अगर आप लोग में जो मेरा कोड है CAREER10 वो यूज करते हैं तो आप लोगों को 10% का एडिशनल डिस्काउंट आपको इसमें इंक्लूड होगा। तो ऑब्वियसली आप सब लोगों के लिए एक बेहतरीन ऑफर है और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। दूसरा, Unacademy अपना कॉम्बैट टेस्ट लेकर आया है NTA-UGC NET का, जो कि एवरी अल्टरनेट संडे होता है, तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप लोग क्लिक करके enroll कर सकते हैं और वीडियो आप लोग अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर। यह तरीका अपनाओ और Exam में अच्छे नंबर लेकर के आओ। देखो, अगर Exam आपको क्रैक करना है, Exam की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब की हो, चाहे वो प्राइवेट जॉब की हो, या फिर आप किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के जैसे बीटेक का Exam दे रहे हो, पॉलिटेक्निक का Exam दे रहे हो, एमबीए का Exam दे रहे हो, तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन थे कि सर कौन सा तरीका अपनाएँ कि बेस्ट नंबर लेकर के आए। देखो, बेस्ट नंबर लाने का एक ही तरीका है मेरे हिसाब से, अगर ये फॉलो करते हो आप, प्रॉपर वे में फॉलो करते हो, तो आपको एक अच्छा मार्क्स लाने से कोई भी नहीं रोक सक-, रोक सकता है। देखो, अच्छा नंबर लाने के लिए ना मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करने की जरूरत है। अब वो टाइम आ गया कि आपको स्मार्ट वर्क करने की जरूरत है। स्मार्ट वर्क के लिए आपको फोकस करना पड़ेगा जो न्यूमेरिकल साइड के क्वेश्चन होते हैं उस पे। जब न्यूमेरिकल क्वेश्चन पे आप फोकस करोगे ना तो ऑब्वियसली वो स्कोरिंग मार्क्स होते हैं और वो स्कोरिंग मार्क्स आपके कहीं ना कहीं एड ऑन होते हैं, चाहे वो कंपटीशन हो, चाहे वो नॉर्मल किसी सेमेस्टर का Exam हो या फिर किसी यूनिवर्सिटी का Exam हो, वहां पे वो सारी चीजें एकदम फैक्ट आपको क्लियर ट्रांसपेरेंट तरीके से मिल जाती हैं कि आपको क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए। अगर आप थ्योरेटिकली फोकस करते हो तो आपको पूरे मार्क्स नहीं मिल पाएंगे, क्योंकि थ्योरेटिकली आप कितना भी ट्राई करोगे, चाहे पॉइंटर में बना करके लिखो या कुछ भी लिखो, 100% मार्क्स नहीं मिल सकते। बट न्यूमेरिकल में प्रोबेबिलिटी पूरी होती है कि आपको 100% मार्क्स मिल जाए। एक और चीज मैं बताना चाहता हूँ, थ्योरेटिकल में जब भी आप लिखो ना, आ, एक सेंटेंस बना करके मत लिखो, आप पॉइंटर में लिखो और ट्राई करो कि डायग्राम से डिफाइन करो। जब आप एक पॉइंटर बना के लिखोगे, डायग्राम से डिफाइन करोगे, तो ऑब्वियसली चीजें बहुत ट्रांसपेरेंट हो जाएंगी और जो, जो भी एग्जामिनर होगा, जो भी आपकी, अ, कॉपी चेक कर रहा होगा Exam की, वो ऑब्वियसली इंप्रेस होगा और आपको अच्छे नंबर देगा। तो पॉलिटेक्निक और बीटेक के सेमेस्टर Exam में यह तरीका तो 200% आपका काम आएगा और इस तरीके से आप बहुत अच्छा काम कर सकते हो और बहुत अच्छा नंबर लेकर के आ सकते हो। प्री सेमेस्टर होते हैं, सेशनल Exam होते हैं, इन सारी जगहों पे आप अच्छे मार्क्स लेकर के आ सकते हो। और एक और तरीका है, देखो, अगर आप इन दोनों को कॉम्बिनेशन बनाते हो, न्यूमेरिकल और थ्योरेटिकल का, तो दोनों पे आपको फोकस करने का बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि थ्योरी रटने से आप नहीं आगे बढ़ सकते हो। कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, उस थ्योरी के पीछे कॉन्सेप्ट क्या है, लॉजिक क्या है, उस लॉजिक को जब आप समझाओगे तभी आप एक्सप्लेन कर पाओगे कि चीजें किस तरह से काम करती है। अगर एक बार आप उस लॉजिक को समझ गए, उसको एग्जीक्यूट कर दिए पॉइंटर में विथ डायग्राम, तो ऑब्वियसली आपको अच्छे मार्क्स आएंगे। कुछ ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं जो होते हैं कि prove that A plus B का whole square equal to A, A square plus B square plus two A B, इस टाइप के एग्जाम्पल मैंने दिया है कि प्रूव करने के लिए आते हैं, उसको भी अटेम्प्ट करें, उस पर भी फुल मार्क्स, मार्क्स होता है आप लोगों का। तो इस टाइप के क्वेश्चन पे भी फोकस करो। तो जो मैंने ओवरऑल आपको बताया, अगर आप ये टिप्स ट्रिक्स आइडिया यूज करते हो ना, तो ट्रस्ट मी बीटेक में मैं इसी वजह से टॉपर बना था, यही तरीका अपनाता था। और मेरे हिसाब से आप लोग भी अगर अपनाएंगे ये तरीका तो अच्छे मार्क्स लाएंगे और ऑब्वियसली टॉपर भी बन सकते हैं आप। तो बस इस video में इतना ही। और अगर आप लोग टेलीग्राम पे हैं तो Career Adda channel को टेलीग्राम पे सब्सक्राइब कर ले, और टेली, अ, क्योंकि चैनल पे इसी तरह से वीडियोज आप लोगों के लिए आती रहेंगी। तो बस इस video में इतना ही। होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you, जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।